दोस्तो इस विडियो में हम लोग बात करेंगे अव根版िस्तान वंडे टुनामिंट का जो मुखाब्लाखे ले जाए गाain रिइज विडियो में हम लोग गीक इक प्लेश के बारे में डेप लियर अनालीसिस करेंगे इनका प्लेयर स्टाटिक से अंगे साथि चे करेंगे साथ ह हमारी जो टीम होगी पूरी प्रडिक्शन और इनालेसिस के मताबिक काफी डिफरेंट और अलग देखनों के मिलेंगे तो आप सब इस वीडियो के इन तक देखिएगा यह मुकाबला हमारे लिए ओलमुस्ट काफी बहतरीन जाएगा क्योंकि वहाँ पर हमने जो लॉजिक है वह काफी अच्छे वर्क करेंगे उलमुस्ट अगर हम बात करें तो रिसेंट मुकाबला हमने जितने कवर किये उलमुस्ट वाल्टरा क्लेंसिप जा चुके हैं और यह भी मुकाबला एक बहतरने हम लोग का विनिंग होगा तो आप सब इस वीडियो के इन तक देखिएगा जरूर पहुंचेगे तो गैस चानल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजेगा तो गैस सब्सक्राइब प्लेयर वाइज अनालिसेस करेंगे तो सबसे पहले हैं आप सब देखरो फैंटेसी के एक टेलीग्राम चानल को अल्मुस्ट आप सब को यहां पर चुनना बहुत है इ प्लेशरी है तो उसकी फाइनल टी समय आपको मैं टेलीग्राम चानल पर तो उर्मॉस्ट आप सब लोग लाश्ट मेंट तक हमारे टेलीग्राम चानल पर जरूर से अक्टिव रहे तो घ्यक्रेज चलते हैं प्लेयर वाइज अनालिसेश कर लेंगे तो जैसी आप सब ड्रस तो यह मुकाबला जो होगा ना एस्जी वेर्जिस बेटी के बीच में खेला जाएगा यह आठवा मुकाबला होगा लगभा आपको दस वेजे करी में देखने हो कि मिलेंगे कलंदर करिकेट इस्टेडियम पर खेला जाएगा जो इनकाबरेजिस स्कोर होगा 230 से आपको 2800 के बीच में स्कोर बंतो नजर आएगा और SGK टीम जो रिसेंट अपने तीन मुकाबले खेलें वहां पर तीनों मुकाबले लॉसी की हैं और SGK टीम रिसेंट जो दूं मुकाबले अपने खेलें वो दूपनों मुकाबले अपने one करके आ रही है जो मेरी final team रहेग अब दुस्तों हम सबसे पहले बात करेंगे सजी के प्लेयर इस्टार्टिस के बारे में तो यहां पर आप सब ध्यान से सुनेगा तमीम नेज़ा रहेंगे जो कि ओल्मॉस्ट टीम को उपनिंग बैटिंग करेंगे इनका जो एबरे जो इस्टाइकरेट है ना वो काफी बहतर प्लेयर रखेगा जियर के को में तो पर मेरा सजेशन रहेगा कि आप सब इसे स्मॉली के टीम में प्लेयर के तोर पर रखो और रहेंगे ज़सकत बाकिश अबीर के बात कर तो पहले मगावले 25-25 और नौका स्कूर किया कुछ खास बहतर निंका परहुमेंस नहीं रहा फिल सब्सक्राइक और मैं सजेशन होगा अब नसीर कान के साथ ही जाओ क्योंकि इनका रीसेंट जो फॉम है ना वह काफी बहतरी ने और मुस्ट तीस उन्तीस और तालिस का स्कूर किये तो यह काफ़े इंपोर्टन शॉप्सन से रहेंगा आप सब के लिए तो द्यों अपने स् तरilly की कॉंबिनेशन हो अब यहाँ सब आप यहां से अगर हम बात करते जमम् के तो नहीं रिएजेंट मुकाबले बॉलिंग भी किये हैं पहले मउकाबले तीरह काइसको अर पल्मस्त दस रखके बॉह इसके पहले के मुकाबले में नहीं किया थे तो फिला लिंग का नथो बॉलिंग कनफर्म है नए तो इनका बैटिंग कनफर्म है एक रिस्की ओप्शन से रहेंगे ग्रैनली कॉंबिनेशन में काप्टन और वैस्ट कप्तन जरूर से उच कीजिएगा इस मॉली के टीम में अगर आप सब चाहों तो इनको ऐसा प्लेयर भी ठाख सकती है पर आप इस इस मुकाबले के लिए मुझे इन बॉर्डंट उप्शन से रहेंगा आप सब के लिए स्यफ चुआ इसको भी स्मॉली के टीम है इसे काप्टन और वैस्ट कप्तन भी ट्राय करना चाहते हो ना तो आप इसके साथ चले जाएगा जो कि एक एबरेज प्लेयर रहेंगा आपक कर रहें तो यह भी काफे इंपोर्डंट उप्सेंगे जो कि बैटिंग और बॉलिंग दोनों करके देंगे तो इनको आप सब इस मॉली के टीम है एजा प्लेयर रखिएगा और ग्रेंड़ी कॉम्बीनेशन में काप्टन और वैस्ट कप्तन भी लेकर चलेगा इमाद के बा तो आप इसे जील की कॉम्बीनेशन में ही ट्राय करके चलिएगा अब ताब आलम जो रीजेंट मुकाबले इनका ठीक्टा करा अब यहां से देखो और आदिल और यहां से अफ्ता अफ्दाम में से किसी को यह लेकर चलेगा पर मैंगर सजिट्सन है कि अपताब एक भातिन प्लेयर के बारे में तो तमीन मुझे काफिन बॉर्टन जिदी कि आप यहां से नजीर खान को अपने स्मॉली के टीम में ट्राय करेंगे यहां से देखो बशीर शाहा को भी लेकर चल सकते जो कि और मुस्त इसका भी स्टास ठीक्टा किये आप इन दोनों में से किसी को ट्र जारिब खान को लेकर जाने वाला हूँ बाकि यूभी टीम में चेंजे सुंगे इसकी फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चान पर देंगे तो आप सब लाश्ट मन तक हमारे टेलीग्राम चान पर जरूर से आक्टिव लेगा दोस्तों यहां से बेंच प्लेर से बात करें त आपके लिए इंपोर्टन्स रहेंगे रीसेंट दो मुझ दो मुझ दो मुकाबले जो अपने खेले थे वहां पिनो नहीं आठ पर दो विक्टे चोंतिस पर एक विक्टे तो कहीं नहीं इस मुकाबले में खेलेंगे तो आप सब इनको स्मॉली के टीम ऐजा प्लेयर और ग् जाए ग्रेंड ली कॉंबीनेशन में काप्टन और वैस कंटन भी लेकर चल सकते तो बाकि आप अब अब्दुल सरवारी को ग्रेंड ली कॉंबीनेशन में ट्राइक और मुहमद ताहिर आपके लिए 72 उप्संस के तोर पर काम करेंगे में डिल लोडर बैटिंग करेंगा आ पर देंगे तो अर्मुस्ट आप सब टेलीग्राम चानल पर लाश्ट मन तक जरूर से अक्टिव लेका अब दोस्तों बात करेंगे बीजी के प्लेयर स्टाटिस के बारे में तो यहां पर थोड़ी ध्यान से सुनीगा फानल टीम के लिए टेलीग्राम चानल को जोएन कर ल मुझे काफी बहातरिन देखनों की मिला है बाटिंग और बॉर्णिंग दोनों से तो इस मकावले के लिए मुझे इस प्लेयर ही रखिएगा ग्रैनली कंबिनेशन में काप्टन और वैस्ट को तन भी लेकर जा शकते हो अगर हम यहां शेश अताल के बात कर तो इनको आप ग कॉंपरिजन कर लीजेगा और किसी एक को लेकर जा सकतो जो कि दोनों का सेम पोजिसर नहीं का बैटिंग से कुछ खाल अंतर पढ़ेंगे नहीं नश्ची की कार आम बात कर तो यह अपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर देंगे पहले मुकावले नौ पर जिरो विक्ट लेंगे तो इनको आप सभी स्मॉली के टीम एजा प्लेयर और ग्रेंडी को मिनेसर में काप्टन और वैस को तन्वी ट्राइक कीजिए अब्दुल्रहीम रीसेंट मुकावले बैटिंग और बॉरिंग दोनों की हैं पहले मुकावले के लिए मुझे ठिक था कॉपसंस देख मुकी मिलेंगे और यहां से नजात मौशूद जो इस मुकावले के लिए ठीक ठाक ओपन्स हो सकते हैं रीसेंट मुकावले चार पर दो विक्टे और मुट शावर बॉलिंग के रहे तो मुझे देखो कुछ खास इनका बहतरिन स्टार्ट नहीं दिखा है जिसको भी सेलेक् पर देखेंगे तो आप सब इने जिल के कॉम्बीनेशन में ट्रा करों स्मॉली के टीम में फिला लेने से आपको कोई भी फैदा नहीं होगा फिलाल अगर हम बात करती हैं पलर के बारे में तो इनने से कोई भी इस मुकावले में नहीं खेलने वाला है फिलाल अगर जो भी सब्सक्राइब करेंगे तो आप सब टेलीग्राम चान पर जरूर से अक्टिव देखेंगे तो आप एक चीज नोटेस कर लो जो हमारे टीम कोंबीनेशन होगी ने थोड़ी से रिस्की देंगे अगर आपको खेलने का इसा करें तो खेलिए का वरना आप अपने मताबिक सब्सक्राइब करेंगे तो यहां से अगर हम बात करते हैं तो देखो विकेट कीपनिंग से किसी का भी भरोसा मत करो क्योंकि मैं थोड़ी सी बैटिंग फ्रिल नहीं जा रहा हूं इन खांड को अपने स्मॉली के टीम में ट्राइक हो बीस साहा को ट्राइक करके चल लें और अब यहां पर देखो जो आपको तीन प्लेयर नजार रहेंगे ना इन तोनों में से मुझे किसी पर भरोसा नहीं कि अच्छे का से स्कोर करके देंगे तो मैं फिलाल देखो यहां से मैं आपको तामीन एक ओपनिंग बैटिंग करेंगे तो यह थोड़ी सी मुझे परफेक् हो जाएंगे अब यहां से देखो बॉलिंग से से हम थोड़ी से गर हम बात करें तो वाला मुझे काफी बहुतिन और यहां से अरिफ को ट्राइब कर रहें कैसोरी हिश्मात को ट्राइब कर रहें जो कि अगर आप देखो इनके कैस्ट में अगर यहां शेफ मौमत खेलेंग वो थोड़ी सी रिस्की है तो आप यहां पर अपने मुताबिक सेलेक्शन बेसिस पर डाना जातों यहां पर इनके साथ जा जा यहां फिर आशे अतार कर साथ जा सकते हो और मुझे तो आप इन दोनों में से किसी को ट्राइ करके जलिएगा बाकि अलांडर सेक्शन से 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 जाओ थोड़ी सा भी रिस्क लोगे तो साथ यह मुकाबलर रिस्की बन जाएगा तो मैं थोड़ी से रिस्क नहीं ले रहा हूं यहां आशे मुहमद सूद को अपने स्मॉली के टीम में रखा हुआ हूं बागी सब आकर आप चाहों तो भाकार को भी रख सकते हो तो आप ब आक्टिव लेगा अब दोस्तों यहां पर कर रहा हम काप्टन और वाइस कप्तन की बारें बात करें तो अगर आप बॉलिंग सेक्टन चाहों तो यहां को कर सकते हैं जो कि अपने काप्टन को ट्राय कर रहा हूं तो बाकी सब आप अपने मुताबिक टीम में चेंजर्स करो अब देखो मेरे काप्टन रिस्की हो जुके हैं और मुस्त वाइस कप्तन की बात कर रहें तो यह कंबीनेशन है ना काफी परफेक्ट है तो मैं इसी टीम से इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आप सब लोग टेलीग्राम चान को जो आन कर लीजएगा इसे वेडियो का ड्रिस्कीप्सन में लिंक है तो मिलते के लिए वेडियोस में